नावालिक से दुशकर्म करने वाले आरोपी को दो घंटे में पकड़ा घर के पास किया था दुशकर्म कोटवाली पुलिस ने नावालिक से दुशकर्म करने वाले आरोपी को दो घंटे के अंदर गिरफतार किया 13 सेतंबर को नावालिक ने कोदवाली पुलिस को बताया कि शिवम कुछ वंदिया जो पडोस में रहता है उसने घर से थोड़े दूर ले जाकर उसके साथ जवेदस्ती गलत काम किया और भागया कोदवाली प्रभारी रोहित दोबे ने बताया कि आरोपी को मनियर में घर के पास से ही महस दो घंटे में गरफतार किया और आरोपी को माले नियाले पेश किया गया पुलिस अदिक्षक ने आरोपी के गरफतारी करने वाली टीम को इनाम देने के घोशना की है दिनांग 13-24 को थाने पर शिकायत परात हुए थी, पीडिता जो जिसकी उमर 11 वर्षे भी कम थी, इसके साथ दुष्कन भी शिकायत थाने परात हुए थी, जो थाने परात के मंग 578 वटे 24, धारा 65, धारा 137 दो, एवन 5 वटा छे पॉस को एक्ट के तैत पिकन में अपरात प गंभीरता, जो की पीडिता की उमर 11 वर्षे भी कम थी, जो मामले की गंभीरता को देखते हुए, शीमान पुलिस रक्षक मदेश शूप्री द्वारा पिकन में ततकाल आरोपी शिवम कुछवंदिया को ग्रफतारी के निर्देश दिये गए थे, जो कोतवाली पुलिस द् ग्राम मनियर से ही ग्रफतार किया गया, आज आरोपी को मानने न्याले जयर पर पेश किया गया है और इसमें तकपरता से फुलिस ने इस पक्रण में कारवाई करते हुए, आरोपी को दो घंटे के अंदर ग्रफतार किया है